Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your honeymoon with your future spouse. तो आपके HONEYMOON जो है आपके spouse के साथ किस तरीके का रहेगा, क्या उनके थॉट्स रहेंगे, कहाँ आप जाओगे, बहुत सारी डिटेल यहाँ पर मैं कवर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से pile नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने जो है इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके का HONEYMOON रहेगा आप लोगों का। और क्या कार्ड आ रहा है, eight of cups, okay, Cancer Pisces Scorpio की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कॉइन्स, नेक्स्ट आ रहा है द जजमेंट, स्कॉर्पियो एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है द फूल, एक्वेरियस एनर्जी है। कुछ और देख लेते हैं कार्ड्स। नेक्स्ट आ रहा है टावर, टावर जो है वो रिवर्स में आया है, डरने की कोई जरूरत नहीं है, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है द मैजिशियन, नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ सॉर्ड्स, ओके समझ आ रहा है, और नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ वॉन्ड्स, ओके। तो आपका जो मैं स्ट्रेट अवे ये कहना चाहती हूँ, यहाँ पे पहले मैं जोडियक साइन बता देती हूँ प्रोमिनेंटली कौन से है। एक्वेरियस है, यहाँ पे स्कॉर्पियो है, टॉरस एनर्जी है, केप्रिकॉन की एनर्जी है, जेमिनाई एनर्जी है, और हाँ स्कॉर्पियो बहुत ज़्यादा है, और यहाँ पे लियो एनर्जी भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है स्ट्रेट अवे मैं कह रही हूँ कि आप अपने ब्रेकअप से, अपने डिवोर्स से, जो भी आपकी सिचुएशन रही हो या सिचुएशनशिप से जिसने आपको बिट्रे किया है, धोखा दिया है, आप उससे हील हो रहे हो और प्रॉपरली हील हो रहे हो, इमोशनली हील हो रहे हो। आपको मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा होगा, लेकिन आप हील हो रहे हो। इसलिए हील हो रहे हो क्योंकि आपको एक अच्छा इंसान मिल रहा है, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट करना। यहाँ पर जो है आपके साथ किसी ने कुछ गलत किया है, कुछ बहुत ही बुरा किया है, जिसने आपको साफ-साफ जो है धोखा दिया है, और इस तरीके का धोखा दिया है कि जो, अ, आपके इमोशनल हेल्थ पर, आपकी मेंटल हेल्थ पे जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम या क्वेश्चन मार्क लगा के गया है। आपको इतना ज़्यादा उस इंसान ने परेशान किया है जिसकी वजह से आपने इंसानों पर विश्वास करना बंद कर दिया है। ऐसी एनर्जी आ रही है। हालाँकि ये HONEYMOON वाली जो एनर्जी है या reading है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ, पहले आपको Events आ रहे हैं, जो मैसेजेस आ रहे हैं वो मैं आपको बता देती हूँ, उसके बाद ही मैं HONEYMOON वाली एनर्जी में जाऊंगी। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कॉइन्स है। इस पर्सन ने, जो पास्ट पर्सन की मैं बात कर रही हूँ, उस पर्सन ने आपको सही तरीके से ट्रीट नहीं किया, बिहेवियर ठीक नहीं किया, एफर्ट्स नहीं डाले अपने रिलेशनशिप में या सिचुएशनशिप में। आपने जो है उसके लिए मेहनत करी होगी, केयर करी होगी, एक घर तरीके का इन्वायरमेंट दिया होगा, फैमिली की तरीके से जैसे केयर की जाती है, चाहे आ, कोई भी हो अपने हमारी फैमिली में, इवन पेट्स ही क्यों ना हो, तो हम उनकी केयर करते हैं। आपने इस इंसान की केयर करी, लेकिन बदले में जो है उस इंसान ने आपको बैकस्टैब किया है, बिट्रे किया है, ठीक है। इसकी वजह से आप घबराए हुए होगे। काफ़ी हद तक जो आपने शादी करी है और आप HONEYMOON पे जा रहे हो तो कुछ हद तक जो है आपकी सिचुएशन पहले से संभली है, लेकिन फिर भी आपको मन में डर है ये इंसान अच्छा भी है या नहीं अच्छा है, ये बुरा है, कहीं मेरे साथ कुछ गलत ना कर दे या फिर मेरे साथ मुझे फिर से वही हर्टफुल पेन जो है वो ना फील करना पड़े। ये आपके मन में क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। नेक्स्ट आ रहा है जजमेंट का कार्ड है। जजमेंट जो है वो रियलाइजेशन को दिखाता है या कह सकते हैं कि एक फिर से जो है रीबर्थ हो रहा है आपकी लाइफ में। ईश्वर ने जो ये जो टावर का कार्ड हुआ था या जो भी अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन रही होगी वो कट ऑफ करी ही इसलिए है क्योंकि वो इंसान आपके लिए सही नहीं था। आपको ऐसा उस समय लग रहा था, पेनफुल कंडीशन रही है कि आपके साथ जो है वो अच्छा व्यवहार करेगा, लेकिन एक एग्जाम्पल दे देती हूँ फिर मैं HONEYMOON पे आऊंगी क्योंकि ये reading थोड़ी लंबी होने वाली है। आपको लगेगा कि reading से भटक रहे हैं बट ऐसा है नहीं, मुझे बताना ही है ये Events क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है। तो अ, ऐसा नहीं है कि आपका जो है अगर मान लो उस इंसान के साथ आप शादी कर लेते तब भी उस इंसान के साथ आपका डिवोर्स हो जाता। मैं साफ-साफ ये कह रही हूँ, यूजुअली मैं इतना साफ-साफ नहीं कहती हूँ क्योंकि मैं किसी को हर्ट नहीं करना चाहती, लेकिन वहां पर जो है आपका उसके साथ डिवोर्स हो जाता है क्योंकि उसके बिहेवियर ही ठीक नहीं है। जिस इंसान का बिहेवियर ठीक नहीं होता है वो अपनी फैमिली लाइफ को अच्छा नहीं रख सकता, मैरिड लाइफ को, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ईश्वर ने एक तरीके से आपको उनसे तो रिजेक्ट करवाया है या बैक स्टेप किया है उस इंसान ने, जिसकी वजह से आपको बहुत पेन भी हुआ है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कोई जस्टिफिकेशन है कि आपका पेन कोई समझ नहीं सकता या फिर जो ऐसी चीज़ है, आपको पेनफुल कंडीशन झेलनी पड़ी है, लेकिन आपको ईश्वर ने बचाया है। ये जजमेंट का कार्ड यही कह रहा है, ठीक है। अब आते हैं न्यू पर्सन पे जिसके साथ आपकी शादी हो रही है और आप HONEYMOON पे जाओगे। तो पहला कार्ड आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स। चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, लेकिन इनका नेचर जो है वो क्वीन ऑफ कप्स है। तो जो आपको इमोशनल फुलफिलमेंट या एक तरीके से केयर जो नहीं मिली उस इंसान से, गिविंग नेचर नहीं मिला, वो जो है आपको यहाँ पे मिल रहा है। और ये पर्सन आपका बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना मैं पहले भी कह चुकी हूँ। तो ये इंसान जो है इमोशंस वाला इंसान है, आपकी हर छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ को समझेगा, आपके जो अनकहे इमोशंस हैं, आपके एक्सप्रेशन जो है, आपके आ, <clears throat> कह सकता है आपका सपोर्ट सिस्टम बनने के लिए ये तैयार होगा। तो अपनी तरफ से वो जो भी कर सकते हैं, जो भी उनकी इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, अपनी अपनी हर एक की मर्जी होती है, ड्रीम्स होते हैं, कुछ फैंटेसी भी होती है, तो वो सारी चीज़ें वो करेंगे, लेकिन आपके ऊपर बहुत ज़्यादा जेंटल रहेंगे, केयर में रहेंगे और हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि आप कहीं हर्ट ना हो जाओ, चाहे फिजिकली चाहे इमोशनली। तो सभी चीज़ों का वो ध्यान रखेंगे। तो इस इंसान को उस पास्ट पर्सन से, उस गलत इंसान से कंपेयर मत करना, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये इंसान जो है कभी भी आपको मौका नहीं देंगे कि आप उन पे उंगली भी उठा पाओ कि उन्होंने जो है आपकी केयर नहीं की। आपको फील होने लगेगा, लव्ड फील होगा। ये इंसान आपको लव्ड फील करवाएगा जो आपको पहले नहीं मिला, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है फूल का कार्ड आया, तो फूल जो है एक्वेरियस एनर्जी को दिखाता है। आप अपनी न्यू बिगनिंग की तरफ पैर बढ़ा चुके हो और आप जो है अपनी लाइफ क्रिएट कर रहे हो। यहाँ पे जिस तरीके से मरमेड जो है वो एक महल को देख रही है, तो उसी तरीके का जो आपकी इच्छा है कि मेरा भी एक अपना घर हो, हर एक की इच्छा होती है, इसमें कोई बुराई नहीं है, फैमिली हो, उसमें जो है बच्चे भी हों, पेट्स भी हों, बड़े बुजुर्ग भी हों, जो अच्छे से सब कुछ स्मूथली हो, तो वो वाली एनर्जी यहाँ पर आ रही है और आप अपनी लाइफ में क्रिएट कर रहे हो। अब आते हैं HONEYMOON की बात। HONEYMOON पे जो है आप यहाँ पर एक ऐसे एरिया पे जा रहे हो कि जहाँ पे ठंड होगी, या फिर कह सकते हैं यूरोपियन कंट्रीज जा सकते हो, स्विट्जरलैंड जा सकते हो, डेनमार्क जा सकते हो, नॉर्वे जा सकते हो, फिनलैंड जा सकते हो, बहुत सारी कंट्रीज हैं। या न्यूजीलैंड जा रहे हो, ग्रीस जा सकते हो, सेंटो, अ, एक जगह थी, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, मैं भूल गई नाम, चलो कोई नहीं। अ, ग्रीस ज-, जैसे आप जा रहे हो या मंगोलिया आप जा रहे हो, लोगों ने मंगोलिया जो है वो ज़्यादा फेमस नहीं कर रखा है, बट एक्चुअली अगर आप जाओ या उसकी जो है फ़ोटोज़ देखो तो वो जो है बहुत अच्छा एरिया है, शांति भरा एरिया और सस्ता है, जाने में भी सस्ता है। हालाँकि मुझे ये नहीं बोलना था, मैं आपकी तरफ से, आ, आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। अगर कोई मंगोलिया जाता है तो आपको जो है खर्चा भी बहुत कम आएगा और बहुत अच्छी जगह है, वहाँ पर जो है आप घूम सकते हो, अपने अच्छा क्वालिटी टाइम को भी स्पेंड कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है आप लोगों का जाने का पूरा पूरा विचार बन रहा है। या फिर जो है आप जैसे आइसलैंड जाना चाहते हो या ऐसी जगह जहाँ पर ठंड हो, ठीक है, या ठंडे टाइम पर आप जाना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे कि जहाँ पे आप HONEYMOON पे जा रहे हो तो वहाँ पर आपका किस तरीके का बिहेवियर रहेगा एक दूसरे के प्रति। तो यहाँ पर जो है द टावर आ रहा है रिवर्स में, तो जो आपकी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें, अ, ख़त्म हुई थी उसका ठीक उल्टा हो रहा है। तो जैसे उन्होंने बिहेव किया था, जो पास्ट पर्सन ने जैसे जैसे आपके साथ बिहेव किया उसका ठीक उल्टा हो रहा है, मतलब अच्छा हो रहा है आपके साथ। ये पर्सन आपको पैम्पर करेंगे। अ, हालाँकि ये एक 18 प्लस reading नहीं है तो मैं उस जोन में नहीं जाऊँगी, उस एनर्जी को नहीं पढ़ूँगी जो कि आ भी रही है, लेकिन मैं यहाँ पे जो है आपके इमोशंस को जो है मैं बता रही हूँ। तो ये पर्सन जो है आपसे डिस्कस करेंगे कि आप जो है घबराओ नहीं या डरो नहीं, जो भी आपकी हेजिटेशन है या जो चीज़ है आप लोगों में, आपको ट्रुथफुली जो है वो सब कुछ अपने बचपन से लेकर आप अभी तक जो है वो सब कुछ बता देंगे, जो मेन मेन चीज़ें हैं या मेन मेन Events हैं। तो ये इतना ट्रांसपेरेंट पर्सन रहेगा या रहेगी, जो भी उनका जेंडर हो, तो वो जो है आपको सच सच बता देंगे। तो धीरे धीरे वो आपका विश्वास जीत लेंगे। इस तरीके की एनर्जी है। जितने भी आपके, अ, शंकाएं थी, क्लाउडेडनेस थी, ये इंसान जो है मुझ पे, अ, कहीं ये ना करे, मुझे कंट्रोल ना करे, या जो भी आपके प्रॉब्लम्स रही हों आपके पास्ट पर्सन के हिसाब से, तो उन सब चीज़ों का उल्टा जो है मतलब अच्छे वे में आपको मिल रहा है। तो एस ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है, आपको ट्रुथ बताएँगे, जैसे मैंने कहा बचपन से लेकर अभी तक मेन Events बताएँगे, इमोशनली आपसे जुड़ने की कोशिश करेंगे, आपको फिजिकली भी जो है कोई हार्म नहीं करेंगे, जो आप चाहते हो जिस तरीके से चाहते हो जेंटली जो है वो आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहेंगे। और तब जो है आप दोनों ही खुले, अ, एक तरीके से फ्रेंडशिप के तरीके से एक दूसरे से खु-, घुलने मिलने लग जाओगे। तो ऐसी एनर्जी है। और वहां पर जो है आप जैसे आई स्पीक पर जा रहे हो या फिर जो है कोई भी जगह ले लो तो वहाँ पर जो है, जो आप चर्चेज या म्यूजियम देखने जा रहे हो या जहाँ पर आप जो है आइसबर्ग देखने जा रहे हो, आइसबर्ग बोल दिया, आइस पीक या माउंटेन पीक देखने जा रहे हो, जैसे स्विट्जरलैंड का मैं एग्जांपल दे लेती हूँ, तो वहाँ आप जा रहे हो तो वहाँ पे जो है अलग अलग तरीके के जैसे छोटे छोटे गाँव भी है जो बहुत साफ सुथरे हैं, बहुत सुंदर जगहें हैं। तो वहाँ पे जो है वो आइस ट्रेल होती है, जो एक क्या बोलते हैं उसे कि स्विंग पे जो है वो एक डब्बा सा होता है जिसके अंदर लोग बैठ के जाते हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो वो उस पे जो है आप लोग फोटोज भी क्लिक करोगे और धीरे धीरे आप दोनों की बॉन्डिंग क्रिएट हो जाएगी। लगभग आपको एक या दो दिन लगेगा, थोड़ी सी हेजिटेशन जो है आपकी चली जाएगी और आप उन्हें एज इट इज़ जो है एक्सेप्ट करने लग जाओगे और आप अब जो है उन्हें लविंग किसिंग चीज़ें जो है वो करना, क्रिएट करना शुरू कर दोगे। तो मैजिशियन का कार्ड है, जो आपके ड्रीम्स है, जो उनके ड्रीम्स है, आप एक दूसरे के प्रति इस तरीके से क्रिएट करने लग जाओगे जो आपका ड्रीम है। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ सॉर्ड्स है। तो जो टेन ऑफ सॉर्ड्स है, जो आपकी पेनफुल कंडीशन थी उससे आप हील हो जाओगे। आप जो है उस इंसान को उसने जो कुछ भी किया है अब जो है एग्जैक्ट वे में, अभी तक जो है आपने शादी करी, सब कुछ करा, लेकिन अभी तक फिर भी आपके मन में लेट गो वाली पूरी सिचुएशन नहीं थी, लेकिन अब जो है उस इंसान को आप ना सोचना चाहते हो, ना देखना चाहते हो, ना ही उसके बारे में कभी कुछ सोचना चाहते हो, ना नाम सुनना चाहते हो। तो ऐसी एनर्जी है। तो वो टेन ऑफ सॉर्ड्स को उसी दिन जो है, जिस दिन आपका मन करेगा कि आप भी जो है अपने हस्बैंड को या वाइफ को जो है किस करोगे और एक्चुअली में किस करना चाहते हो, एक एडल्ट वे में भी और एक Feelings के थ्रू भी, उसी दिन जो है आप उस इंसान को लेट गो कर रहे हो और आपको रिलीफ मिलेगा। और नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ वॉन्ड्स है। आप अगर बताना चाहो, कुछ लोग बताना चाहते हैं, कुछ लोग नहीं बताना चाहते, बट यहाँ पे एनर्जी ऐसी है कि आप जो है उन्हें रोते रोते जो है गले लगा लोगे। मैं इमोशंस की यहाँ पे बात कर रही हूँ, HONEYMOON से ज़्यादा या इंटीमेट चीज़ों से ज़्यादा जो है वो आपके इमोशंस किस तरीके के रहेंगे वो मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पर जो है आप लोग रोते रोते जो है एक दूसरे को गले लगा लोगे और आप लोगों के बीच में उसी समय जो है वो डीपर एक अट्रैक्शन और एक लविंग सिचुएशन जो है वो क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर जो है जो बेस है, फाउंडेशन है marriage का, एक रिलेशनशिप का, वो एक ट्रस्ट पे या रिस्पेक्ट पे क्रिएट हो रहा है। और आप सब कुछ उन्हें बताओगे और वो आपसे सिंपैथी भी रखेंगे और आपसे कहेंगे, आपके आंसू को पोंछते हुए कहेंगे कि आपको रोने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके पास हूँ और ना ही आपको उस तरीके से देखना है, ना ही उस इंसान के बारे में सोचना है, क्योंकि वो टाइम अब चला गया है, ना ही आपको वो चीज़ें जो है अपने हार्ट में रखनी है, ना ही आपको जो है उस इंसान की तरफ देखना है। और उनके मन में थोड़ा गुस्सा भी आएगा उसके प्रति, लेकिन उसके लिए आपको या इस इंसान को जो है वो समझदार इंसान है तो कुछ ऐसा नहीं करने वाले कि कोई बदला लेने वाले हैं, कोई ज़रूरत ही नहीं है। मेरा इंसान या मेरी बीवी या मेरा जो हस्बैंड है वो मेरे पास है, मुझे अपने लाइफ क्रिएट करने के, के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता हूँ या इम्पोर्टेंस रखता है, तो किसी से रिवेंज लेने का कोई मतलब नहीं है। उसने इस अच्छे इंसान को खो दिया, यही जो है उसकी पनिशमेंट है। तो इस तरीके की चीज़ें जो है आप लोग बोलोगे, बहुत ज़्यादा हीलिंग एनर्जी यहाँ पर आ रही है और आप खुश हो जाओगे। जो आप चाह रहे थे इतने सालों से, जो आपका दिल बुझा बुझा था, वो जो है यहाँ पे क्रिएट कर जाएगा। इसकी मैं इंटीमेट मूवमेंट की भी बना दूंगी वीडियो थोड़े दिन में, लेकिन यहाँ पर जो आप लोगों की feelings हैं वो यही रहेंगी। मेन चीज़ ये है कि आप हील हो रहे हो, सेकंड चीज़ है कि आप लोग जो है ठंडे इलाके में जा रहे हो और एक दूसरे के साथ लवी डवी सिचुएशन जो है वो क्रिएट कर रहे हो, एक फ्रेंडशिप क्रिएट कर रहे हो, जिसकी वजह से आप दोनों जो भी आपके पास्ट में हुआ होगा, चाहे इस इंसान के चाइल्डहुड ट्रॉमास हो, चाहे आपका ब्रेकअप हो, मुझे आपके ब्रेकअप की ज़्यादा चीज़ लग रही है, या डिवोर्स भी हो सकता है। हालांकि अगर डिवोर्सी हो आप तो आपकी दूसरी जो शादी है वो आपके लिए स्टेबल रहेगी, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट में क्रिएट हो रही है, तो उस चीज़ को आप फील कर पाओगे और खुशी जो है महसूस कर पाओगे। तो चलिए देख लेते हैं love कार्ड्स क्या कह रहे हैं। पहला ये आया है, नेक्स्ट ये आया है। जैसे मैंने कहा दिल जो है वो खुश हो जाएगा। अब जो है आप इस पर्सन के पास सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी महसूस करोगे और यहाँ पे जो जैसे मैंने कहा आप दोनों ही एक दूसरे को kiss करना चाहोगे और एक जेंटल kiss की मैं अब यहाँ पे बात कर रही हूँ जिसमें केयर है, ठीक है, और रिस्पेक्ट भी है। तो चलिए देख लेते हैं love कार्ड्स क्या कहते हैं। Time, you are trying too hard, give it time. तो जो आप बहुत ज़्यादा इस चीज़ को सोच रहे हो कि समय है अभी जो है वह हील नहीं हो पाया हूँ या बार-बार सोचता हूँ या सोचती हूँ, जो भी चीज़ है, तो उसको थोड़ा टाइम दो। टाइम के साथ जो है सब चीज़ें जो है अपने आप सॉर्ट आउट हो जाती हैं। नेक्स्ट आ रहा है let there be closeness between you but always give each other space, love never claims it simply allows and gives. तो यहाँ पे ये भी हो सकता है कि आपके पास पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करी हो, लेकिन यहाँ पे ये जो पर्सन है चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आपको अपनी इंडिपेंडेंस भी दे रहे हैं, आप जो है अपनी इंडिविजुअल लाइफ भी जी पा रहे हो और खुशी या love भी जो है वो महसूस कर पा रहे हो। तो इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। तो चलिए देख लेते हैं इस इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो है कम्युनिकेशन स्किल पैरेट आ रहा है, यहाँ पर एक स्क्रू ड्राइवर आया है, सब चीज़ों को जो है आप लोग फील कर रहे हो और ठीक कर दोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है एक डियर आई है, शाइनेस है, शाइनेस को जो है काफ़ी ज़्यादा ओवरकम कर लोगे। और नेक्स्ट आ रहा है एक स्कल आया है, तो डेथ का स्कॉर्पियो एनर्जी इंटेंस है, तो जो ट्रांसफॉर्मेशन जो चेंजेस आ रहे हैं और वो पॉजिटिव चेंजेस लेकर आ रहे हैं आपकी पर्सनैलिटी में, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप महसूस कर पाओगे कि हर इंसान जो है वो बुरा नहीं होता, कुछ लोग जो है वो बुरे होते हैं और वो हमेशा बुरे ही रहते हैं। तो आप उस इंसान के बारे में सोचना नहीं चाहोगे और हमेशा हमेशा के लिए जो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाओगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे हाई हील आई है, तो लीडरशिप क्वालिटी यहाँ पे दिख रही है। ये पर्सन चाहे जो आपके पार्टनर हो, वो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, वो लीडरशिप क्वालिटी वाले इंसान है, मैच्योर इंसान है। तो चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ लव सॉन्ग आपके लिए।
पहला आ रहा है कैसे मुझे तुम मिल गई, गजनी मूवी का है, तो बहुत प्यारा गाना है, बहुत अच्छा है, सभी लोगों को पसंद भी होगा ऑलमोस्ट। तो इसी तरीके का फीलिंग जो है वो आपको करवा देंगे। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए तेरी मेरी बॉडीगार्ड मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है सवारलू लुटेरे मूवी का है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए गाना है तुम जो आए, तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई, ऐसा कुछ गाना है ना, वो वाला गाना है, ठीक है। एक और देख लेती हूँ, बाखुदा तुम ही हो आतिफ असलम का है, आ, तो देख लेना कौन सा गाना है और किसने गाया है और इसके लिरिक्स भी देख लेना। चलिए सोच लीजिए अपना रैंडम क्वेश्चन, मैं आंसर्स निकाल रही हूँ आपके लिए। पहला आ रहा है रिकवरी, आप रिकवर कर रहे हो अपने पास्ट पेन से हर तरीके से, इस reading से भी रिलेटेड है और अगर आपने कोई और क्वेश्चन पूछा है तो उससे भी हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है लॉन्ग टाइम, नेक्स्ट आ रहा है यस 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 और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए गेट मोर इन्फॉर्मेशन। तो इस तरीके की एनर्जीज जो है वो यहाँ पर आ रही है, आंसर्स आपके लिए आ रहे हैं। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपका HONEYMOON जो है वो किस तरीके का होने वाला है। आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है nine of wands, okay, next आ रहा है eight of swords, Gemini, Aquarius और लीब्रा की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं, एरीज, लियो, सेजिटेरियस। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस, लीब्रा एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है ace of wands, queen of swords, Libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है द हैंगमैन, ठीक है। तो यहाँ पे जोडियक साइन जो प्रोमिनेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे एरीज है, लियो है, लीब्रा है, सेजिटेरियस है, जेमिनाई एनर्जी है और पाइसिस एनर्जी भी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऐसी सिचुएशन है कि आपका जो अरेंज marriage हो रही है या लव marriage हो रही है, जो भी आपकी marriage हो रही है, उससे पहले आपको कुछ डाउट्स हैं। हो सकता है आप यंगर एज में हो या फिर जो है ऐसा भी हो सकता है कि आपको अभी मैच्योर होने में थोड़ा समय लगेगा, ऐसी एनर्जी है, क्योंकि आपकी गार्डेड एनर्जी है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आप काफ़ी ज़्यादा जो है आ, मैं ये तो नहीं कहूँगी कि डरे हुए हो, लेकिन आपके दिमाग में कुछ मिथ्स हैं। मिथ मतलब अफवाहें जैसे होती है ना, उसी तरीके से कि आ, हिंदी में देख लेना मिथ को क्या बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो वो चीज़ें हैं कि पेज ऑफ सॉर्ड्स आई है। पेज ऑफ सॉर्ड्स जो है कम्युनिकेशन को और हार्ड लेसन्स को लर्न करने का भी एक कार्ड माना जा सकता है कि आपने लाइफ में काफ़ी कुछ देखा है, अचीव तो किया है, लेकिन उसके बावजूद एक हेजिटेशन वाली एनर्जी है। आपका दोस्त जो है वो ज़्यादातर एनिमल्स होंगे या नेचर होगा, तो आप थोड़ा सा अलग थलग रहना, या तो आप सिंगल चाइल्ड बच्चे हो या फिर जो है ये हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा अच्छा फ्रेंड सर्कल आपको ना मिला हो। हो सकता है आपको बचपन में बुली किया गया हो या इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे आ रही है कि आपको थोड़ा सा टारगेट किया जाता होगा क्योंकि आप थोड़े शाई पर्सन होंगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ वॉन्ड्स है, तो नाइन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो आपकी गार्डेड एनर्जी है। ऐसा नहीं है कि आप कभी भी गिव अप नहीं करते हो, लेकिन लोगों से थोड़ा दूर रहना पसंद करते हो, तो आप इंट्रोवर्ट हो सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ सॉर्ड्स है, आपकी ये एनर्जी ऐसी है कि आप थोड़ा ओवर थिंक ज़्यादा करते हो, बट ऐसा है नहीं कि असलियत में आपको ओवर थिंक करने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी जो है आप थोड़ा ओवर थिंक करते होंगे, ये आपका नेचर है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी आ रही है। अब करते हैं बात HONEYMOON की। तो नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स है, तो फोर ऑफ वॉन्ड्स जो है ये पर्सन चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, बहुत लविंग नेचर के होंगे। आपकी तरफ जैसे आ, हमेशा आंखें टिका कर रखना, आपको ही नोटिस करना और आपके अलावा जो है वो इस तरीके से नहीं सोचते। और ये इसलिए नहीं है कि सोसाइटी का जो है वो प्रेशर है, नहीं, जो चीटर होता है वो हमेशा के लिए चीटर होता है, लेकिन ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा लॉयल होंगे, उनकी नज़र में आपसे ज़्यादा सुंदर कोई नहीं है या आपसे ज़्यादा हैंडसम कोई नहीं है। तो उस तरीके का जो एक हक होता है वो आपको यहाँ पर वो दे रहे हैं और आप बहुत लविंग तरीके के पार्टनर के पास जा रहे हो। तो जितने भी आप सोच रहे हो, इंट्रोवर्ट हो, ओवर थिंकिंग कर रहे हो, यार ये हो जाएगा, आपने बहुत जो है क्राइम स्टोरी सुन ली होगी तो आप जो है थोड़ा परेशान हो रहे होगे। होता है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वो सच्चाई नहीं है लाइफ की, है सच्चाई, लेकिन उसके बावजूद जो है आपके साथ ये नहीं हो रहा है, तो आप लकी इनफ हो, ठीक है। अब आते हैं HONEYMOON की बात करने। तो यहाँ पे जो है जस्टिस का कार्ड आ रहा है। जस्टिस जो है वो लीब्रा एनर्जी को दिखाता है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा फेयर बैलेंस पर्सन होंगे। आप अपनी लाइफ में जहाँ पे घूमने जा रहे हो, हालांकि मैं कुछ देशों के नाम बता रही हूँ, हो सकता है आप अपनी कंट्री में ही घूमने जाओ, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बट यहाँ पे अगर इंटरनेशनल विजिट कर रहे हो तो जापान, साउथ कोरिया इस तरीके की कंट्री में जाना पसंद कर रहे हो, या फिर जो है इंडोनेशिया, वियतनाम, कंबोडिया, थाईलैंड, इस तरीके की एनर्जी है। मुझे साउथ ईस्ट या साउथ ईस्ट एशिया की ज़्यादा एनर्जी आ रही है, तो एशियन कंट्रीज़ में ही आप घूम रहे हो या मालदीव जाना पसंद करो। यहाँ पर जो है आप ऐसी जगह जा रहे हो जहाँ पे जो है सूरज बहुत अच्छी तरीके से ग्रो ग्रो कह रही हूँ <laughs> ट्रॉपिकल कंट्रीज में जा रहे हो जहाँ पे पानी भी है, पहाड़ भी है, ऐसी एनर्जी है। तो मॉरिशस भी जा सकते हो, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। जहाँ पे भी आप जाना चाहो तो वो साउथ ईस्ट एशिया में ही होगा, मैप पे देख लेना कि कहाँ पे है ये सारी चीज़ें, तो वहाँ पर जो है आप घूमने जा रहे हो। और अगर आप अपनी कंट्री में ही जा रहे हो तब भी जो है आप बीचेस एरिया पे या ट्रॉपिकल जगह पे ही जाना पसंद करोगे या आइलैंड पे जाना ज़्यादा पसंद करोगे। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो ace of wands new beginning को दिखाता है, एक्शन ओरिएंटेशन को दिखाता है। आप लोग जो है अपने पैशन को, जो अपनी हॉबीज है उससे जो है बातचीत करना स्टार्ट करोगे और धीरे-धीरे जो है आप एक दूसरे को एक्सेप्ट करने लग जाओगे। तो इस तरीके की एनर्जी है। यहाँ पर ये पर्सन जो है वो आपको फ्लावर्स देना या परफ्यूम देना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे, उन्हें जो है रेड रोजेज आपको गिफ्ट करना, इस तरीके की एनर्जी रहेगी। और बीच एरिया की मुझे ज़्यादा एनर्जी आ रही है। अंडमान निकोबार भी जा सकते हो, इंडिया में आता है तो कोई आपको पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लोग वहाँ भी जाते हैं HONEYMOON मना ले।
मनाने, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जो है, जो आपका ये एक नो नॉनसेंस वाला बिहेवियर जो रहा होगा या स्ट्रिक्टनेस रही होगी या इमोशनलेस जो है अपने आप को दिखाना, उसमें जो है अब जो है जैसे कहा जाए कि आइस जो है वो पिघल गई है, तो ऐसी एनर्जी आ रही है। अब जो है वो धीरे धीरे आप इमोशंस को, love को, romance को एक्सेप्ट करने लग जाओगे। और ये ऐसा नहीं था कि किसी ने आपको हर्ट किया है, लेकिन उसके बावजूद आपके मन में ओवर थिंकिंग चलती होगी, क्योंकि आप ज़्यादातर लोगों पे ट्रस्ट नहीं करते हो, क्योंकि आप एक इंट्रोवर्ट रहे हो हमेशा से और आपको बुली किया गया होगा स्कूल में, ठीक है, या कॉलेज में भी हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जी है। लेकिन ये पर्सन जो है वो आपको हमेशा एक अच्छे वे में ट्रीट करना पसंद करेंगे। तो जो आपकी एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट थी कि अगर इसने मेरे साथ ऐसा किया तो मैं ऐसा जवाब दूंगी या दूंगा, लेकिन अब वो जो है उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत लविंग पर्सन है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो जो जो आप चाहते हो, जैसे एक शैम्पेन पीना, डिपेंड करता है आपको पीना नहीं पीना, सॉफ्ट ड्रिंक पीना, जो भी आपकी एनर्जी हो, जो आपको पसंद हो, कॉकटेल पीना, लेमन सोडा ही क्यों ना हो, लेकिन आपके साथ जो है वो हर छोटे से छोटे बड़े मूवमेंट को क्रिएट करेंगे और आपके साथ टाइम स्पेंड करने की इच्छा रखेंगे। तो जो आपकी इच्छाएं आपसे पूछेंगे, तुमको ये जाना है, तुमको ये खाना है, या ये मैं तुम्हारे लिए लेके आया हूँ, तुम मुझे ज़रा पहन के दिखाओ, या इस तरीके की चीज़ें हैं। तो आपको गिफ्ट्स देना वो बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। ये गिविंग नेचर के इंसान होंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। तो आप दोनों ही एक दूसरे की तरफ जो है इस तरीके से आ जाओगे और वो जो है आपको अ, गले लगाना या फिर जो है आपको गालों को सहलाना या कह सकते हैं कि आपकी नोज़ को जो है टच करना या kiss करना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो इस तरीके के लविंग पर्सन होंगे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स जो है विक्ट्री को, सक्सेस को दिखाती है। जो आपके दिमाग में जैसे चल रहा था, बहुत सारी चीज़ें, क्वेश्चंस चल रहे थे, ये होगा वो होगा, ऐसे होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, उन सारी ओवर थिंकिंग पे जो है ये पर्सन फुल स्टॉप लगा देंगे। आपको सिक्योर वे में आपको आपके साथ घूमने जाएंगे। तो जहाँ पे भी आप जा रहे हो, या जैसे मैंने कहा साउथ ईस्ट एशिया या फिर जो है साउथ, जो मैंने कंट्रीज़ के नाम बताए थे, अगर आप वहाँ जा रहे हो तो वहाँ पे जो है अलग-अलग तरीके की, जैसे आ, कह सकते हैं कि हॉर्स राइडिंग करना, या वहाँ पे जो है पार्क में घूम रहे हो, या जहाँ पे भी म्यूजियम में घूम रहे हो, अलग-अलग एक्वा पार्क्स भी बन गए हैं, अगर आपने कभी देखा हो या आप कभी गए हो इस तरफ, तो एक्वा पार्क्स बन गए जहाँ पे जो है जो लाइफ के सी क्रिएचर्स होते हैं वो जो है उनका एक पूरी तरीके से म्यूजियम बना रखा है, जो बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटिंग है। अलग-अलग तरीके के मछली होना, टॉर्टोइज होना, तो वहाँ पे फ़ोटो खिंचवाना, वहाँ पे खाना खाना, अपनी एक दूसरे से बातचीत करना और आपके लिए ज्वेलरी लेकर आना, आपको ज्वेलरी खरीदवाना, इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर रहेगी। मैं फीमेल के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा बोल रही हूँ, और अगर आप एक मेल हैं तो भी जो है ये फीमेल आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसा लेना पसंद करेंगी, चाहे बेशक आपके ही पैसे हों, लेकिन उसके बावजूद जो है वो आपको इस तरीके का गिफ्ट देना चाहेंगी जिससे आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे और गले लगा लोगे। तो ऐसी एनर्जी है। लोग जो जो आपके घर वाले होंगे आपको फ़ोन करेंगे तो वो जो है देखेंगे कि आप लोग खुशी से महसूस कर रहे हो और एक दूसरे के साथ एडजस्ट होते जा रहे हो। तो इस वजह से जो है आपका जो पर्सपेक्टिव था, जो इंट्रोवर्ट होने की वजह से ज़्यादा था कि लाइफ में पता नहीं अच्छा होगा बुरा होगा, क्योंकि थोड़े से पेसिमिस्टिक आप रहे होगे, बचपन से रहे होगे या किसी कारण के वश रहे होगे, लेकिन उसमें जो है वो चेंजेस लेकर आएँगे और ये पर्सन आपकी बहुत ज़्यादा केयर करेंगे। तो इस तरीके की एनर्जी है। जैसे बाहर जा रहे हो, अगर अगर आप नॉन वेज खाते हो या नहीं भी खाते हो, अगर आप वेजिटेरियन भी खाते हो, तो वहाँ पे स्ट्रीट फूड को ट्राई करना, वहाँ पे जो अलग लोगों से जो कहकर फ़ोटोज़ खिंचवाना या इस तरीके की एनर्जी रखना। यहाँ पे अगर आप साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में जा रहे हो तो वहाँ पे स्किन केयर बहुत ज़्यादा जो है फेमस है। पता होगा आपको, शायद पता हो या ना पता हो कि कोरिया की जो है स्किन केयर बहुत ज़्यादा फेमस है या जापान में भी बहुत ज़्यादा स्किन को बहुत ज़्यादा वो करा जाता है। तो आप जो है घर वालों के लिए भी लेकर आ रहे हो, आपको भी एक्सेट्रा जो है एक्सेप्शनली हाई प्राइसेस पे जो है वो ख़रीद के दे रहे हैं, क्योंकि उनको ऐसा है कि जितना मैं कर सकता हूँ, जो भी मेरी कंडीशन है या जितना मैं कर सकता हूँ वो इस इंसान के लिए करूँ। और अगर आप बाहर नहीं भी जा रहे हो, आप इंडिया में ही इस तरीके का चीज़ें कर रहे हो या घूमने जा रहे हो, तो वहाँ पे भी जो चीज़ एक्सेप्शनली उनको अच्छी लगेगी आपके लिए, वो आपके लिए लेकर आएँगे, चाहे वो ट्रेडिशनल ड्रेस हो, चाहे वो खाने पीने से रिलेटेड हो, तो आपको ये गिफ्ट गिविंग वाले एनर्जी में ज़्यादा रहेंगे। यहाँ पे 18 प्लस reading को मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपकी जो इंटीमेट लाइफ रहेगी वो बहुत ज़्यादा पैशनेट रहेगी, क्योंकि एस ऑफ वॉन्ड्स आया है। तो चलिए देख लेते हैं लव कार्ड्स आपके लिए। तो यहाँ पे जो है पीसफुलनेस आ जाएगी, जो आपकी ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा चल रही थी कि पता नहीं क्या होगा कैसे होगा, जो डर होता है, और हर इंसान को एक लेवल पे शुरुआत में हेजिटेशन होती है जब तक वो ट्रस्ट ना गेन कर ले एक दूसरे के पार्टनर का, तो उसी तरीके की यहाँ पे एनर्जी और आपको उसमें खुशी मिल रही है। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। The past is now behind you, release it, embrace it, new possibilities, the new path is now available to you, follow it with faith. तो यहाँ पर जो है फेथ के साथ जो है आपको आगे बढ़ना है। जो पास्ट था, चाहे अच्छा था चाहे बुरा था, चाहे बुली किया गया हो, जो भी किया गया हो, उसको आप पीछे छोड़ रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है twin flames, your passion ignites. तो यहाँ पे पैशन जो है वो आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा रहेगा। जैसे मैंने कहा, हालांकि ये 18 प्लस reading नहीं है, आप लोग बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करने वाले हो और जो छोटी से छोटी मूवमेंट है उसमें जो है आपको फील होगा कि आपको वो लव करते हैं। यहाँ पे लव की मैं बात कर रही हूँ, desires के नहीं, तो आपको फील हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे जो है एक स्कल आया है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं, ये बिग चेंज होगा आपकी लाइफ में। नेक्स्ट आ रहा है मिरर आया, तो इंट्रोस्पेक्शन करने की ज़रूरत है। जो आप सोच रहे हो कि इतना सब कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं या सेल्फ लिमिटिंग बिलीफ्स है, तो उस चीज़ को कट ऑफ करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डायनासोर आया, ये आपके पास्ट लाइफ से पर्सन आ रहे हैं, तो आपको हेजिटेशन नहीं रहेगी। जो चीज़ आप चाहते हो, जिस तरीके से आप एक दूसरे के साथ फैमिली बनाना चाहते हो, उस तरीके की फैमिली बन रही है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे क्रैब आया है, तो कैंसर एनर्जी है। जैसे मैंने कहा, आप काफ़ी ज़्यादा जो है इंट्रोवर्ट रहे होगे या अपनी शेल से बाहर आना नहीं चाहते थे, लेकिन ये इंसान जो है वो आपको अपनी शेल से बाहर ले आएंगे। तो चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ लव सॉन्ग।
तो पहला आ रहा है जश्न बहारा जोधा अकबर। नेक्स्ट आ रहा है you are beautiful James Blunt का। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए एक दिन तेरी राहों में, नकाब मूवी का है, देख लेना कौन सा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है मसक कली दिल्ली सिक्स का। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए गलियां एक विलन का। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए बोलना कपूर एंड सन्स का, एक और देखना चाहती हूँ मैं, दिल इबादत तुम मिले। तो इस तरीके के गाने जो हैं या feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो चलिए सोच लीजिए अपना रैंडम क्वेश्चन में आंसर्स निकाल रही हूँ। तो पहला आ रहा है गेट मोर इन्फॉर्मेशन, नेक्स्ट आ रहा है पीसफुल रेजोल्यूशन, नेक्स्ट आ रहा है यस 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 और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए टेक एक्शन। तो इस तरीके के आंसर्स आ रहे हैं, आप इसे इंटरप्रेट कर सकते हैं। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.